Delhi में ठंड जारी है और IMD से इस वक्त सीनियर मौसम वैज्ञानिक आर के जीनामणि जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, Delhi में कहा जा रहा है Yellow alert है, दर्शकों को समझाने के लिए बताइए Yellow alert किन कंडीशंस में दिया जाता है?
देखिए, जो हल्दी कलर या Yellow alert हम लोग देते हैं वो जस्ट इंफॉर्मेशन लेने के लिए, मतलब जो भी कहीं बाहर जा रहा है वो अपना टीवी चैनल या कोई भी मीडिया से latest ले कि तापमान क्या है, दो दिन में क्या होने वाला है, तो थोड़ा अलर्ट रहने के लिए। बट ऑरेंज अलर्ट होता है जब एक्चुअल स्वीप होता है कोल्ड वेव। तो अभी Yellow है, उसको हम लोग अपग्रेड करेंगे तो नेक्स्ट थ्री टू फोर डे जो है कोल्ड का मतलब ज्यादा ट्रेंड है। तो दिन का तापमान आज भी तो लो चल रहा है, दो डिग्री ऑलरेडी नीचे चल रहा है अभी तक, तो आज भी कोल्ड डे होगा, लेकिन कल से थोड़ा आसमान खुलेगा, सत्ताईस को तो इम्प्रूवमेंट होगा। लेकिन बाकी जो रात का तापमान है, जिसको बोलते हैं बहुत ज्यादा ठंड लगता है रात में, वो बोला अभी हुआ नहीं है, वो हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं सत्ताईस से शुरू होगा, जिसको बोलते हैं कोल्ड वेव। ये राष्ट्रीय राजधानी में तो होगा ही होगा, वो जो कोल्ड डे मैंने बताया दो दिन रहेगा, बाद में खुलेगा आसमान। ऐसे ही स्थिति रहेगा हमारा उत्तर भारत में, जैसे पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और पश्चिम उत्तर प्रदेश। मेनली यही एरिया जो है दो दिन कोल्ड डे रहेगा, उसके बाद कोल्ड वेव जो रात का तापमान में फॉल होना शुरू होगा। तो यानी जो सत्ताईस अट्ठाईस है वो कोल्ड का, कोल्ड वेव का जो है वो ज्यादा इम्पैक्ट रहेगा, तो इसीलिए हम लोग इसको जो है Yellow alert में रखा है। फिर अपडेट करेंगे जैसे जैसे intensify होगा। और आगे कोई बारिश का संभावना नहीं है दो फरवरी तक, दो फरवरी तक कोई चांस नहीं है, क्योंकि कोई डब्ल्यू डी एक्टिव नहीं है। जो भी डब्ल्यू डी है छोटा मोटा है वो जम्मू कश्मीर में थोड़ा रे, स्नो लाइट रेन देगा, ठीक है, इसीलिए वो कोल्ड intensify होने का ज़्यादा संभावना है। यही है बस अप टू सेकेंड फरवरी। लेकिन अट्ठाईस के बाद तापमान थोड़ा इंप्रूव होगा, अट्ठाईस, उनतीस या उनतीस नाइट से, क्योंकि कुछ डब्ल्यू डी अभी आ रहा है हमारा वेदर चार्ट में, सेकेंड फरवरी Delhi में थोड़ा क्लाउड होगा, यही है latest.
जी सर, ये जो टर्म्स होती हैं cold days, severe cold days.
हाँ, मैं, मैं आपको यही बताना चाहता हूँ। देखिए, जो ठंड का जो फील होता है वो तापमान का, रात का तापमान में फील होता है, दिन का तापमान है। आदमी जैसे रात में वो तो रहता है घर के अंदर, तो रात का तापमान में भी इसलिए फील होता है कहीं कोई बाहर गया है, कोई सुबह उठ के कोई टहलना चाहता है, तो उसी का जो मिनिमम टेम्परेचर है वो ज़्यादा कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसमें भी आदमी के ऊपर प्रभाव पड़ता है। ये हो गया नाइट या रात का तापमान या मिनिमम टेम्परेचर, जिसको हम लोग कोल्ड वेव बोलते हैं। तो जैसे Delhi का अभी नॉर्मल या जो लॉन्ग पीरियड है ना सात डिग्री है, तो अगर चार डिग्री तीन जो फोर पॉइंट फाइव जो हमारा नॉर्मल है लॉन्ग पीरियड, उससे अगर बिलो फोर पॉइंट फाइव आ जाता है तो उसको हम लोग कोल्ड वेव बोलते हैं, वो मिनिमम टेम्परेचर बेस में है, ठीक है ना। ये, ये जरूर ध्यान रखना कि रात का तापमान सुबह तक जो मिनिमम जो लोएस्ट जाता है, और दिन का तापमान जैसे दिन में काम कार्य लोग करते हैं, कहीं हमारा जो एग्रीकल्चर का जो ब्रदर्स हैं वो भी खेती, तो दिन में थोड़ा सभी लोग सोचते हैं कि कोई सूरज खुल जाए, है ना, कपड़ा सुखाओ, ये कोई भी काम हमारा जो भी क्रॉप्स है, तो दिन में क्लियर चाहिए, तो इसलिए वो भी आदमी को इम्पैक्ट करता है। अगर जैसे पिछले पंद्रह दिन हो गए पूरा ढंका हुआ है बादल, चाहे बारिश हो या लो क्लाउड हो, फॉग हो, तो उसमें आदमी को परेशानी इक्वली फेस करना पड़ता है। इसलिए हम लोग का जो कंडीशन निकला वो दोनों बेसिस पर है। दिन का तापमान कौन, मैक्सिमम टेम्परेचर, अगर जो मैक्सिमम टेम्परेचर बिलो नॉर्मल, जैसे Delhi का अभी तक 22 डिग्री होना चाहिए लेकिन चल रहा है कितना, 14-15 डिग्री, तो वो भी वही है। अगर 4.5 के नीचे है तो उसको कोल्ड डे माना जाता है। यही है कोल्ड डे और कोल्ड वेव। कोल्ड वेव रात का तापमान बेसिस पर, कोल्ड डे दिन का तापमान बेसिस पर, यही है। तो 27 28 तक जो है 26 नाइट से कोल्ड वेव हो सकता है उत्तर भारत में, और जो दिन का तापमान जो कोल्ड है वो कल तक रहेगा। यही है latest. ठीक है,
ठीक है सर, ये आखिरी सवाल, ये आ, ये जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि 27 के बाद से टेम्परेचर चेंज होगा और अभी जैसे कि 10-15 दिनों से सूरज देखने को भी नहीं मिला, तो ये अगर दिन के टाइम अगर कल से ये क्या ये माना जाए कि आने वाले दिनों में सूरज देखने को मिलेगा लेकिन रात की ठंड बढ़ेगी?
हाँ करेक्ट, बिल्कुल ठीक, आपने ठीक बोला कि जो दिन का तापमान आगे जाके बढ़ेगा सत्ताईस से, थोड़ा सूरज दिखाई देगा। अभी ऑलरेडी जनवरी एंड हो रहा है तो सीजन भी तो इम्प्रूव होगा ना, बहुत लंबा हो गया ये कोल्ड स्पेल, लेकिन रात का तापमान कम होने के कारण थोड़ा कोल्ड वेव रहेगा अप टू ट्वेंटी नाइन, यही है।
अप टू 29, ठीक है।
ठीक है।
तो आर के जेनामनी जी साफ तौर पर बता रहे हैं कि 27 के बाद धूप के दर्शन हो सकते हैं, यानी कि धूप खिल सकती है, लेकिन रात का तापमान बढ़ेगा, यानी कि intensify होगा, यानी कोल्ड वेव की सिचुएशन जो है Delhi में बनी रहेगी। 2 फरवरी तक किसी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का अभी फिलहाल कोई चांस नहीं है, यानी कि आने वाले इस पूरे हफ्ते में Delhi वालों को ठंड के साथ ही गुजर करना है। फिलहाल कोई राहत की बात नहीं है। वीडियो जर्नलिस्ट अनिल सूद के साथ प्रियंका कांडपाल, News18 India, Delhi.